नमस्कार दोस्तों, आज के इस वीडियो में बात करने वाले हैं bihar police 8415 पोस्ट पर होने वाले लिखित परीक्षा के रिजल्ट पर। कोरोना से दिन ब दिन स्थिति खराब होने के कारण एवं लॉकडाउन लगने के कारण रिजल्ट पर क्या प्रभाव पड़ने वाले हैं एवं इसके रिजल्ट कब तक जारी किए जा सकते हैं। साथ ही बात करेंगे bihar police driver का फिजिकल का नया डेट कब तक जारी किए जा सकते हैं एवं इनके फिजिकल कब तक हो सकते हैं, इसी पर चर्चा करने वाले हैं। तो चलिए आज का वीडियो स्टार्ट करते हैं। पहले बात करते हैं bihar police driver के physical test का नया डेट कब तक जारी किया जा सकता है एवं इनके physical test कब तक हो सकते हैं। तो जैसा कि आप सभी को पता है कि bihar police driver का physical test 7 मई से शुरू होने थे, लेकिन कोरोना संक्रमण की बढ़ती रफ्तार के कारण bihar police driver का physical test स्थगित कर दिया गया। तो bihar police driver का नया फिजिकल डेट 15 मई तक आने की कोई संभावना नहीं है। 15 मई के बाद ही इनके नए फिजिकल डेट जारी किए जा सकते हैं। अगर स्थिति सामान्य रहती है एवं लॉकडाउन फिर से नहीं बढ़ाए जाते हैं तो bihar police driver का फिजिकल का नया डेट जून के फर्स्ट वीक में जारी किए जा सकते हैं एवं bihar police driver का physical test जून के लास्ट या जुलाई के फर्स्ट वीक में शुरू हो सकते हैं। अब बात करते हैं bihar police 8415 पोस्ट के लिखित परीक्षा का result कब तक जारी किया जा सकता है एवं लॉकडाउन एवं कोरोना की स्थिति दिन ब दिन खराब होने के कारण इनके result पर क्या प्रभाव पड़ने वाले हैं। तो लॉकडाउन एवं कोरोना के कारण दिन ब दिन स्थिति खराब होने के कारण bihar police के result पर प्रभाव पड़ने वाले हैं। इनके result में देरी हो सकते हैं। इनके result में 2 से 3 सप्ताह का देरी हो सकते हैं। पहले ये result जून के लास्ट वीक तक आने की संभावना थी, लेकिन अब ये result आपके जुलाई के थर्ड या फोर्थ वीक में आने की संभावना है, क्योंकि लॉकडाउन एवं कोरोना के कारण स्थिति खराब होने के कारण कई सरकारी संस्थानें बंद कर दी गई है एवं कई सरकारी संस्थानों में कर्मचारियों की संख्या 25% कर दी गई है, जिसका असर आपको result पर देखने को मिल सकता है। तो लॉकडाउन एवं कोरोना के कारण स्थिति खराब होने के कारण bihar police के result में देरी हो सकती है। इनके result आपके जुलाई के थर्ड या फोर्थ वीक में जारी किए जा सकते हैं। इनके result के रिगार्डिंग जैसे ही कोई अपडेट आती है हम आपको वीडियो के माध्यम से सूचित कर देंगे। इसके लिए मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें, वीडियो चाहे वीडियो को लाइक और शेयर करें। तो चलिए आज का वीडियो समाप्त करते हैं। वीडियो देखने के लिए आपका धन्यवाद।